तो दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube चैनल पे एक बार फिर से स्वागत है। जैसा कि हमने आप सभी को बताया था कि साथियों, पेपर शुरू होने से कुछ दिन पहले हम आप सभी को महत्वपूर्ण क्वेश्चन पेपर हम आप सभी को सॉल्व कराएंगे। और आप सभी को पता है बैक पेपर में सिर्फ वही क्वेश्चन पूछे जाते हैं साथियों जो इसके पहले हुए हैं। तो हम एक सीरीज को सॉल्व कराने वाले हैं। ये पेपर जो है सर आप देख पा रहे हैं दोस्तों, पिछली बार हुआ है, इसलिए मैं ऊपर पूरी डिटेल नहीं देख पा दिखा पा रहा हूँ, दिखाना चाह रहा हूँ क्योंकि और भी सारी इन्फॉर्मेशन रहती है इसमें। तो 25 जुलाई 2023 का पेपर है, 9 बजे से हुआ है साथियों। ये फिटर फर्स्ट ईयर का है, लेकिन हम इसमें जो सॉल्व करेंगे साथियों, इसमें सॉल्व करेंगे फिटर फर्स्ट ईयर का जो भी पेपर है, इसमें हम आपको पूरा नहीं दिखाएंगे थ्योरी का और सबका, केवल हम दिखाएंगे कि इसका एम्प्लॉयबिलिटी का। एम्प्लॉयबिलिटी का मतलब साथियों ऑल ट्रेड, ITI के ऑल ट्रेड फर्स्ट ईयर का क्वेश्चन दिखाएंगे, जो कि सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। आपको ये क्वेश्चन अगर आप तैयार कर लेते हैं, आप 100% पास होंगे। साथियों बहुत कम समय आप सभी को पता है किसी नवंबर में पेपर आप सभी का खत्म हो जाएगा, सबका पेपर भी चालू है। तो किसी भी डाउट के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरे ऐप का लिंक है, आप उससे साथियों तैयारी कर सकते हैं। M.P.N Online study app का नाम है, उसे आप प्ले स्टोर से डाउनलोड करें या वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक है, उससे डाउनलोड करके आप वहां से ऑनलाइन टेस्ट, मॉडल पेपर सभी चीज़ दे पाएंगे। तो आइए चलते हैं, वीडियो पे लास्ट तक बने रहिए साथियों। ITI के ऑल ट्रेड, इसमें हम सॉल्व करने वाले हैं एम्प्लॉयबिलिटी, जो कि सभी सब्जेक्ट के लिए कॉमन है। एम्प्लॉयबिलिटी स्किल, मैथ और इंजीनियरिंग ड्राइंग, इन तीनों चीज़ों को हम इसमें सॉल्व करने वाले हैं। प्लीज़ वीडियो के लास्ट तक बने रहना।
तो यहाँ से साथियों आप देख पा रहे हैं सेशन शुरू हो गया है। वर्कशॉप कैलकुलेशन एंड साइंस सभी ट्रेड का है साथियों, सभी सब्जेक्ट का है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। अगर आपको ऑनलाइन टेस्ट देना है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो है ऐप का लिंक आप जरूर डाउनलोड कर लीजिए। ऐप वहाँ पे सारी चीज़ें आपको फ्री में मिल जाएगी। पहला क्वेश्चन साथियों जो आया था वो आया था क्वेश्चन नंबर एक, शक्ति आउटपुट और शक्ति इनपुट का अनुपात क्या होता है? What is the ratio of power output to power input. तो साथियों इसमें जो है आप सभी देख पा रहे हैं क्वेश्चन का आंसर दिया गया है। तो क्वेश्चन आंसर क्या है साथियों, इफिशियंसी, इफिशियंसी अर्थात दक्षता जो है इनपुट अपान आउटपुट होता है। तो यहाँ पे देख पा रहे हैं ये राइट आंसर है और बच्चे ने भी इसी को लगाया था, तो ये राइट आंसर है। तो हम साथियों ज़्यादा इन वो न करते हुए चलेंगे ताकि आपको अच्छे से दिखता रहे, सारे क्वेश्चन का आंसर आपको यहाँ पे दिखता भी रहेगा। किसी कंडक्टर में इलेक्ट्रॉनों का प्रवाह क्या होता है? तो इलेक्ट्रॉनों का प्रवाह जो होता है राइट आंसर कौन हो जाएगा साथियों, धारा। उसे हम क्या कहते हैं, किसी भी कंडक्टर में जब इलेक्ट्रॉनों का प्रवाह होता है उसे हम धारा के नाम से जानते हैं, आप सभी को पता है। तो राइट आंसर सी है, लेकिन बच्चे ने जो है डी लगाया था, तो राइट आंसर कौन सा है, सी है। जो ग्रीन रहेगा साथियों उसका राइट आंसर होता जाएगा। इसे आप जल्दी से जो है तैयार करते जाइए। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख पा रहे हैं साथियों आप, क्या आया था, वस्तु में निहित पदार्थ की मात्रा को क्या कहा जाता है? तो क्या कहा जाता है, द्रव्यमान कहा जाता है, और बच्चे ने भी सही लगाया है। तो राइट आंसर क्या हो गया, द्रव्यमान। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर चार जो आया था मैथ में, वो आया था साथियों कि वो एक वर्ग की भुजा क्या होगी जिसका क्षेत्रफल इतना है, तो 625 इसका क्षेत्रफल है। तो क्या करेंगे हम इसका वर्ग ले लेंगे साथियों, तो वर्ग लेने पे कितना आएगा 25 एम एम। तो 25 एम एम हो गया, क्योंकि भुजा का स्क्वायर होता है साथियों, भुजा गुणे भुजा 625 आया था, तो अगर हम भुजा का अंडर रूट निकाल लेंगे 625 का तो आज आ जाएगा आपका एक भुजा का माप कितना आएगा 25 एम एम करेक्ट है, जो कि बच्चे ने भी किया है। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं साथियों। अगला क्वेश्चन है वो है कि ब्रिटिश सिस्टम में एक होता है साथियों मीट्रिक सिस्टम, एक होता है ब्रिटिश सिस्टम। तो ब्रिटिश सिस्टम में पूछा है साथियों कि एक हार्स पावर में कितने वाट्स होते हैं, तो राइट आंसर इतने लगाया कितना सात सौ छियालीस। जब बात आ जाए मीट्रिक में तो साथियों कितना होता है सात सौ पैंतीस दशमलव पाँच, सात सौ पैंतीस दशमलव पाँच होता है, पाँच सात सौ पैंतीस दशमलव पाँच वाट होता है। और यहीं अगर बात की जाए ब्रिटिश में तो सात सौ छियालीस वाट होता है, जो कि सबसे ज़्यादा आपको यही पूछा जाएगा, तो राइट आंसर यही हो जाएगा। चलते हैं साथियों छठे क्वेश्चन पे बात करते हैं, जो कि आप सभी को पता है छः क्वेश्चन ही पूछे जाते हैं। तो जीरो दशमलव चार पाँच छः को दशमलव, ये दशमलव में दिया है आपको, इसमें क्या करना है साथियों प्रतिशत में बदलना है। तो राइट आंसर कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा। प्रतिशत में बदलने के लिए क्या करते हैं हम सौ से गुणा कर देते हैं साथियों, तो दो अंक के बाद दशमलव आ जाता है, तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। ये मैथ के क्वेश्चन थे जो आपसे छः पूछे जाएंगे। उसके बाद आइए हम इंजीनियरिंग ड्राइंग को भी सॉल्व करते हैं। अगर ये आपको चाहिए साथियों तो पीडीएफ आप हमसे ले सकते हैं। चलिए आगे हम चलते हैं, इसको हम सॉल्व करते हैं। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कंपास का उपयोग बीच में डाट है को ड्रा करने के लिए किया जाता है। कंपास जो होता है साथियों उसका प्रयोग हम क्यों करते हैं, compass use to draw for किसके लिए करते हैं, तो वृत्त को बनाने के लिए हम जो है किसका प्रयोग करते हैं, कंपास का प्रयोग करते हैं। जब भी हमें सर्किल बनाना होता है तो हम क्या करते हैं, कंपास का प्रयोग करते हैं। राइट आंसर आपका डी हो जाएगा और बच्चे ने भी डी ही लगाया है। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। साथियों सारे ट्रेड के लिए कॉमन है, फर्स्ट ईयर में जितने भी ट्रेड है सभी ट्रेड के लिए कॉमन है। यहाँ पे देख पा रहे हैं सेट स्क्वायर का नाम खोजो, ये सेट स्क्वायर का नाम खोजना है, ये आप देख पा रहे हैं। तो कितने कितने उस पर होता है साथियों सेट स्क्वायर का, अगर ये इस प्रकार से दिया है तो कितने का है साथियों, यहाँ पे देख पा रहे हैं सेट स्क्वायर का, वो हो जाएगा फोर्टी फाइव सेट स्क्वायर। ये दोनों जो है साथियों आप यहाँ पे देख पा रहे हैं जो दोनों दिए गए हैं ये पैंतालीस अंश का है। कैसे जानेंगे, तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ये नब्बे का है, ये पैंतालीस का है, ये भी पैंतालीस का है, और नीचे भी देख पा रहे हैं सेम है साथियों नब्बे पैंतालीस पैंतालीस। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन पे बात बात करते हैं। ये है साथियों उपकरण का नाम पहचानें, ये उपकरण दिया है, इसका नाम आपको पहचानना है, ये कौन सा हैमर है। तो ये हैंड हैमर के अंतर्गत आता है साथियों। सबसे पहले हम हेड देख के पहचानते हैं, इसका जो हेड है ऊपर वाला भाग वो कैसा है, बॉल है, बॉल अर्थात गेंद के समान है। तो ये हैमर कौन सा हुआ साथियों, ये बॉल पिन हैमर है। ये देख पा रहे हैं साथियों, ये जो ड्राइंग में ये क्वेश्चन आ गया है, जबकि ये क्वेश्चन थ्योरी में पूछा जाता है। तो इसी प्रकार से आप सभी से पूछे जाएंगे, सभी ट्रेड का कॉमन पेपर रहेगा। अगला क्वेश्चन आप देख पा रहे हैं साथियों, which which drawing mention Is correct as per I S standard, मतलब I S के मानक के अनुसार कौन सा ड्राइंग का आयाम सही नहीं है वो यहाँ पे आपको देखना है। ए बी सी डी यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं, ये देख पा रहे हैं। तो करेक्ट कौन सा है आपका, ये करेक्ट आंसर है जो कि मानक के अनुसार सही नहीं है, तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। इसी प्रकार से क्वेश्चन आप सभी से पूछे जाएंगे इंजीनियरिंग ड्राइंग में। तो इंजीनियरिंग ड्राइंग का अगला क्वेश्चन जो है साथियों, एक मानक अभ्यास के रूप में सही शीर्षक ब्लॉक स्थित जो है सही है। मतलब जब जब भी हम बनाते हैं साथियों ब्लॉक डायग्राम, तो ब्लॉक डायग्राम किस प्रकार से बनाते हैं यहाँ पे आपको दिया गया है, तो आपको इसमें से सही बनाना है। तो कैसे हम बनाते हैं, जब भी हम ब्लॉक सर्किल या ब्लॉक डायग्राम बनाते हैं साथियों, कुछ इस प्रकार से हम बनाते हैं जो कि ये यहाँ पे दिया गया है, टाइटल ब्लॉक के नाम से भी जानते हैं हम इसे, तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। जब भी हम कोई ड्राइंग बनाते हैं तो नीचे टाइटल ब्लॉक इसी प्रकार से बनाते हैं और टाइटल ब्लॉक बनाने के बाद हम इसमें सारी जो भी स्पेसिफिकेशन होती है वो हम करते रहते हैं, तो भी आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन। छठा क्वेश्चन है साथियों, ये है छठा क्वेश्चन आप सभी से पूछा जाता है कि प्रतीक जिसे हम सिंबल कहते हैं, ये किस चीज़ का सिंबल है आपको पहचानना है। लेकिन इसमें जो दिया है वो दिया है मटेरियल का, मतलब सामग्री, कौन से सिंबल जो है मटेरियल का सिंबल है वो आपसे पूछा गया है। तो आपका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, वो हो जाएगा साथियों किसका है, ठोस का, मतलब ठोस पदार्थ का जब भी हम सिंबल बनाते हैं तो कुछ इस प्रकार से ठोस पदार्थ का हमें सिंबल बनाना होता है। तो I hope ये से छः क्वेश्चन जो थे वो थे इंजीनियरिंग ड्राइंग के, आप सभी को समझ में आए होंगे। तो साथियों कंटिन्यू ये क्लास चलेगी जब तक आप सभी का पेपर नहीं हो जाएगा, आप सभी को सारे पीडीएफ सब चीज़ मिलते रहेंगे। तो प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। अगर इस पीडीएफ को चाहिए तो व्हाट्सएप में ज्वाइन करके आप हमसे उसे मांग सकते हैं, और भी सारे सब्जेक्ट की जो भी चाहिए आप हमको मांग सकते हैं। अब हम साथियों बात करते हैं एम्प्लॉयबिलिटी स्किल की। देखिए बड़ी लंबी वीडियो हो जाएगी, तो साथियों आप जो है हमसे व्हाट्सएप से भी ज्वाइन होकर मांग सकते हैं और वीडियो पूरा देखना, और चैनल पे नए हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना, अपने दोस्तों के पास भी शेयर कर देना ताकि उन्हें भी हेल्प मिल सके। और मैं इसे जल्दी जल्दी बताते हुए चल रहा हूँ। साथ ही एम्प्लॉयबिलिटी सभी ट्रेड के लिए कॉमन होता है, फर्स्ट ईयर के सभी ट्रेड वाले इसे तैयार कर सकते हैं। ये है साथियों मैन्युफैक्चरिंग में प्रमुख परिवर्तन होते हैं, तो कौन होते हैं साथियों, इन राइट आंसर यहाँ पे आप देख पा रहे हैं इंडस्ट्री रेगुलेशन। हम जल्दी जल्दी बताते चल रहे हैं साथियों, आप स्क्रीनशॉट लेते चलना या आप इस वीडियो को देख लेना, आपको समझ में आ जाएगा। अगला क्वेश्चन है साथियों, नौकरियां जो पिछले पाँच सालों में पुरानी हो गई है कौन सी है, एसटीडी बूथ। दूसरा हो गया साथियों, तीसरा कौन सा है, ये क्वेश्चन पिछले साल के हैं साथियों, पिछले साल का क्वेश्चन आप सभी को दिखाया है, पिछले साल यही क्वेश्चन पूछे गए थे और बहुत सारे पेपर में पूछे गए थे। तो मैं रोज़ आप सभी को तीन से चार सेट प्रोवाइड करूंगा और सारे पिछले बार में हुए पेपर के ही हैं, जो कि आपको इस बार ज़रूर फ़ायदे में लाएंगे। और अच्छी बात है कि सारे क्वेश्चन आपसे मिलने वाले हैं। भूमिका निभाने का कौन सा लाभ नहीं है, आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, तो कौन सा नहीं है, बोरियत पैदा करना। मतलब अगर जब भी आ, कहीं किसी के बीच में रहो, साथ में रहो, अगर बोरियत पैदा करते हो तो इसका मतलब नहीं कि आप किसी के साथ भूमिका निभा रहे हो।
अगला क्वेश्चन नंबर चार है, क्वेश्चन नंबर चार है, विदेशी बाजारों तक पहुंच प्राप्त करने और संगठनों के हित में हित को जल्दी बढ़ावा देने के लिए किस दृष्टिकोण का उपयोग किया जाता है? तो वो होता है साथियों जॉइंट वेंचर, जिसे हम संयुक्त उद्यम के नाम से जानते हैं। राइट आंसर कौन सा हो जाएगा आपका? राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है साथियों, सोशल नेटवर्किंग साइट का नुकसान क्या है? सोशल नेटवर्किंग साइट बहुत सारी होती है साथियों, फेसबुक हो गए, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, बहुत सारे हो गए जो कि सोशल नेटवर्किंग है। तो इसमें क्या है साथियों, लत बुरी लगना, मतलब इसमें क्या है कि आदमी को बुरी लत लग जाता है, आदमी इसी में दिन रात परेशान रहता है। तो अब तो बहुत सारे गेम आ गए जिसमें आदमी उसी में ज़्यादा घिरा रहता है, तो बुरी लत लगना सोशल नेटवर्किंग का एक बहुत बड़ा नुकसान भी है। तो अगले चलते हैं, अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है, इन एक्सेल एक्सेल में किसी रो और कॉलम को एक्सटेंशन प्रतिच्छेदन को कहा जाता है, उसे हम किस नाम से जानते हैं? तो उसे हम साथियों सेल के नाम से जानते हैं, ये सेल के नाम से जानते हैं। इसमें बोला है कि रोज ये रो कॉलम हो गई, तो हर एक को हम किस नाम से जानते हैं? इसे हम सेल के नाम से जानते हैं। जब भी आप एक्सेल सीट बनाएंगे तो आपको इसमें दिखेगा। अगला क्वेश्चन है साथियों, कौन सा कारक लोगों को मोटिवेट करने में मदद करता है? तो कौन सा कारक है जो लोगों को मोटिवेट होने में मदद करता है? तो क्या है? Lack of venture. Right answer भी यही है, देख रहे हैं बच्चे ने जो भी इसे सॉल्व किया है वो भी सही ही सॉल्व किया है। तो राइट आंसर हो जाएगा घबराहट का ना होना। अगर आपको घबराहट अंदर नहीं हो रहा है तो आप मोटिवेट हैं, आप डरेंगे नहीं किसी भी काम को करते समय। अगला क्वेश्चन नंबर आठ है, एक्सपेंशन ऑफ एसएमएस, मतलब एसएमएस का फुल फॉर्म क्या है? तो एसएमएस का फुल फॉर्म जो होता है साथियों क्या होता है, उसे हम शॉर्ट मैसेज सर्विस के नाम से जानते हैं। राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन सी। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है, साक्षात्कार काल प्राप्त करने के बाद अगला कदम क्या है? जब भी आप इंटरव्यू देते हैं तो इंटरव्यू के बाद जो है नेक्स्ट राउंड क्या होता है वो आपको बताना है। तो कौन सा होता है साथियों, जब भी आप इंटरव्यू के लिए जाते हैं तो कौन सा होता है साक्षात्कार? तो होता है अपीयर एट इंटरव्यू, मतलब आपको जाना पड़ेगा इंटरव्यू देने। सबसे पहला जो प्रोसेस होता है, अगर इंटरव्यू है तो आपको सबसे पहले इंटरव्यू देने जाना पड़ेगा। तो पहला आंसर जो है वही हो जाएगा। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर दस है, आनंद प्राप्त करने के लिए केवल गाने सुनना डैश डैश के अंतर्गत आता है। अगर आप केवल गाने सुन रहे हैं, मनोरंजन के लिए सुन रहे हैं, तो किसके अंतर्गत आएगा? तो वो साथियों किसके अंतर्गत आएगा? वो आएगा अप्रिसिएटिव लिसनिंग, मतलब प्रशंसात्मक लिसनिंग के अंतर्गत आता है। ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो साथियों इसी प्रकार से क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे जो है एम्प्लॉयबिलिटी स्किल्स में। तो चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन कौन सा है? अगला क्वेश्चन है एम एस एम ई का फुल फॉर्म। इसी प्रकार से क्वेश्चन आपको आएंगे और ये सारे क्वेश्चन पिछली बार से पूछे गए हैं। हम कंटिन्यू हर दिन में चार से पाँच क्वेश्चन प्रोवाइड करेंगे आपको, जो कि पिछले साल के पेपर हैं। तो अगला क्वेश्चन है साथियों, एम एस एम ई का full form micro small and medium enterprises, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। बच्चे ने भी सही आंसर लगाया है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है साथियों, चर्चा शिष्टाचार का डोंट है। डोंट मतलब क्या नहीं करना चाहिए शिष्टाचार के अंतर्गत, ये चीज़ है। तो कौन सा राइट आंसर हो जाएगा, वो जो हो जाएगा साथियों आर्ग्यू अननेसेसरी, मतलब अनावश्यक बहस ना करें, ये जो है शिष्टाचार के अंतर्गत आता है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह है, तेज और सीधा चलना वाला हाव भाव दर्शाता है। तेज और सीधा चलने वाला जो हाव भाव होता है वो क्या दर्शाता है, वो शो क्या करता है, वो इसी में पूछा गया है। तो वो शो करता है कि बंदा जो है आत्मविश्वासी है, अर्थात कॉन्फिडेंस है उसे। तो राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, और बच्चे ने भी ऑप्शन सी लगाया है। यहाँ पे देख पा रहे हैं अगला क्वेश्चन है साथियों, आपकी पहचान को गठित करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है। इसमें पूछा कौन सा सही नहीं है, तो वो है साथियों एक परीक्षा में प्राप्त अंक। आपकी पहचान को बताने के लिए जो है एक परीक्षा में प्राप्त अंक ये पूरा सही नहीं है। और जबकि बच्चे ने क्या लगाया था, बैलूज को लगाया था कि बैलूज जो है आपको बताता है, तो ये तो सही है, लेकिन इनने पूछा है कि नहीं है, बताता नहीं है, तो वैल्यू जो है वो तो बताता है, अभी मैं तो भी बताता हूँ, मिनियन लाइक्स भी बताता है। तो राइट आंसर ये हो जाएगा, जबकि बच्चे ने ये वाला लगा रखा था, तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे, पंद्रह पे बात करते हैं। मैं एक welder हूँ, मैं डॉट डॉट साथ कार्य करता हूँ। तो अगर मैं एक वेल्डिंग welder हूँ तो मैं किसके साथ काम करूँगा, जाहिर सी बात है वेल्डिंग उपकरण के साथ काम करूँगा। अगर मैं welder हूँ, लैपटॉप, नेल पॉलिश, रोबोट के साथ क्यों काम करूँगा, मैं वेल्डिंग उपकरण के साथ काम करूँगा। अगला क्वेश्चन है साथियों, विचारों, वस्तुओं और सेवाओं के पेड फॉर्म को कहा जाता है, किस नाम से जानते हैं साथियों? राइट आंसर हो जाएगा एडवर्टाइजमेंट, जिसे हम विज्ञापन के नाम से जानते हैं। तो सारे ट्रेड का है, कॉमन है साथियों, इसलिए मैं इसे बता रहा हूँ ताकि सभी ट्रेड के लिए सामान्य हो जाए। प्लीज़ चैनल पर नए हैं, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। अगला क्वेश्चन है साथियों, आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, आदत बनने में कितने दिन लगते हैं, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। किसी काम को अगर आप इक्कीस दिन लगातार कर देते हैं तो उस चीज़ को फिर वो जो है आपके लत लग जाएगी, आप उस काम को ज़रूर करेंगे। अगला क्वेश्चन है, कौन triple A triple A listening का अंतर्गत नहीं है, हिस्सा नहीं है, मतलब ए ए ए जो है इसमें कौन सा है जो कि हिस्सा नहीं है, ये पूछा है साथियों, तो हो जाएगा एन एक्स टी। बाकी ये तीनों जो है ट्रिपल ए के अंतर्गत आते हैं, तो राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी।
चलते हैं अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, जब आप शिक्षक प्रशिक्षण या पर्यवेक्षक जैसे उच्च अधिकारियों का अभिवादन करते हैं, मॉर्निंग गुड मॉर्निंग विश करते हैं, तो आपको डॉट डॉट का उपयोग करना चाहिए। आपको क्या उपयोग करना चाहिए जब आप अप-, अपने से बड़े अधिकारी को मिलते हैं, जैसे ही मिलते हैं तो आप उन्हें क्या कहेंगे? तो उनसे गुड मॉर्निंग गुड आफ्टरनून नहीं बोलेंगे, हाय हेलो नहीं बोलते, हाय हेलो हम अपने के साथ वाले को बोलते हैं, तो गुड मॉर्निंग राइट आंसर हो जाएगा। आगे चलते हैं साथियों, अगला क्वेश्चन आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे देख पा रहे हैं क्वेश्चन नंबर बीस, हमारे व्यक्तित्व का स्पष्ट विचार रखने को ताकत, कमजोरी, कमजोरियों, विचारों और विश्वासों, प्रेरणा, मूल्यों आदि को सहित को कहा जाता है। जब भी आपकी ताकत जो है, बोलते हैं ना कि आपका जब भी विचार, ताकत, कमजोरी, सभी चीज़ों को जब आप किसी एक के अंतर्गत मोहिल कर लेते हैं तो इसे हम किसमें जानते हैं? आत्म जागरूकता के नाम से जानते हैं, सेल्फ अवेयरनेस। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। ये सारे क्वेश्चन है साथियों जो पिछली बार पूछे गए थे और हर बार ये पूछे जाएंगे, क्योंकि अब जो है सिलेबस नया हो गया तो सिलेबस के नए के अनुसार सारे क्वेश्चन अलग-अलग नहीं बनाए जा सकते। अगला क्वेश्चन है, स्प्रेडशीट को एक्सटेंशन के साथ सेव करना या सहेजा जाता है। स्प्रेडशीट जो है साथियों हम किस फाइल में सहेजते हैं? तो डॉट एक्स एल एस के नाम से सहेजते हैं। जब भी हम इस, इस फाइल को सेव करेंगे तो लास्ट में जब भी हम नाम लिखेंगे तो नाम के आगे ये फाइल अपने आप इस नाम से आ जाएगी। आगे चलते हैं साथियों, अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। अच्छे तनाव का संकेत इनमें से कौन सा है? अच्छे तनाव का पूछा है साथियों, तनाव का अर्थात स्ट्रेस का, तो कौन सा है साथियों? लंबे समय तक तनाव, नींद में कमी नहीं होती, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। Does not lead to long term tension, loss to sleep, loss of sleep, right answer हो जाएगा ऑप्शन बी। चलते हैं क्वेश्चन नंबर तेईस पे। निम्नलिखित में से कौन सी वेबसाइट नौकरी खोजने के लिए लोकप्रिय नहीं है? तो नौकरी खोजने के लिए साथियों आप सभी को पता है कि आजकल बहुत सारे प्लेटफॉर्म आ गए हैं। नौकरी डॉट कॉम से भी आपको जॉब मिल जाती है, शेयर वन से भी मिल जाता है, उसके बाद अगर बात करें और लिंक्डइन से भी आपको जॉब मिल जाता है। आगे चलते हैं, ट्विटर साथियों आपका राइट आंसर हो जाएगा जिससे जॉब नहीं मिलता। उसके बाद अगले क्वेश्चन पे हम जो है बात कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर चौबीस से साथियों यहाँ पे देख पा रहे हैं हार्ड स्किल पूछा है, मतलब कठिन कौशल क्या होगा इनमें से। तो सबसे ज़्यादा कठिन कौशल यही होगा साठ वर्ड पर मिनट में टाइपिंग करना, ये बहुत बड़ी बात होती है, तो ये इसमें राइट आंसर है। उसके बाद पच्चीस में चलते हैं, पच्चीस का है मुझे अंग्रेजी सीखने में मदद कर सकता है, कौन कौन से है? तो यहाँ पे सबसे पहले आपको दिया है, तो क्या होता है साथियों, निष्ठा, निष्ठा जो है आपको अंग्रेजी सीखने में मदद कर सकता है, राइट आंसर हो जाएगा। I hope आप सभी को अच्छे लगे होंगे क्वेश्चन सारे। मैं मॉडल पेपर ऐसे ऐसे आपको कराते जाऊंगा जो पेपर पिछली बार हुए हैं, तो प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।